जम्मू कश्मीर के शोपियां जिले के द्रास में चल रहे सुरक्षाबलों के एनकाउंटर में तीन आतंकी मारे गए हैं। ये तीनों आतंकी जैश ए मोहम्मद से जुड़े हुए बताए जा रहे हैं। इसके अलावा मूलु में सुरक्षाबल और आतंकियों के बीच मुठभेड़ में भी एक आतंकी मारा गया है। मारे गए दो आतंकी हनान बिन याकूब और जमशेद हाल ही में एसपीओ जावेद डार और पश्चिम बंगाल के एक मजदूर की हत्या में शामिल थे। मारे गए लश्कर के आतंकी से गोला बारूद, पिस्तौल, एके राइफल समेत कई हथियार बरामद हुए हैं। वह कई आतंकवादी अपराधों में शामिल था और हाल ही में एक मुठभेड़ से बच निकला था। आंध्र प्रदेश के तट से दूर पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी में एक चक्रवाती परिसंचरण के उभरने की संभावना है। यह परिसंचरण समुद्र तल से 5.8 किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है। साथ ही यह पश्चिम उत्तर पश्चिम दिशा की ओर बढ़ रहा है। इसके चलते मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। इसमें मछुआरों को 8 अक्टूबर तक आंध्र प्रदेश तट और बंगाल की खाड़ी में ना जाने की सलाह दी गई है। वहीं मौसम विभाग ने अगले तीन तीन दिनों तक कई राज्यों में भारी बारिश की आशंका जताई है। अगले तीन दिनों के दौरान चक्रवाती हवाओं की रफ्तार 45 से 55 किलोमीटर से लेकर पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा होने की आशंका है। पूर्वी उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश के तटीय इलाके, west UP, east MP, Chhattisgarh, Bihar, Jharkhand, Odisha और तेलंगाना के अलग अलग क्षेत्रों में भारी बारिश की आशंका है। उत्तर प्रदेश के आगरा जिले के शाहगंज के खेरिया मोड़ स्थित आर मधुराज हॉस्पिटल में आज तड़के आग लग गई। बेसमेंट और भूतल पर मरीज भर्ती थे, जबकि संचालक का परिवार पहली मंजिल पर रह रहा था। सभी आग में फंस गए। एक घंटे बाद निकाला जा सका। चार की हालत गंभीर थी। इनमें से दो की अस्पताल में मौत हो गई। मुंबई के बांद्रा वली सी लिंक पर आज चार कार और एंबुलेंस की एक साथ भीषण टक्कर हो गई, जिसमें अब तक पाँच लोगों की मौत हुई है और तीन गंभीर रूप से घायल हो गए हैं, जिनकी हालत गंभीर है। हरिद्वार के लालढांग से बीरोंखाल के कांडा तल्ला गाँव में जा रही बारात की बस गहरी खाई में गिर गई। हादसे में 25 लोगों की मौत हो गई है और 21 घायलों को अस्पताल पहुँचाया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज हिमाचल प्रदेश में बिलासपुर में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान का उद्घाटन करेंगे। इस दौरान पीएम मोदी 3650 करोड़ रुपए की विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। एम्स के अलावा प्रधानमंत्री पिंजौर से नालागढ़ के बीच 31 किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग को चार लेन का बनाया जाना भी शामिल है। प्रधानमंत्री नालागढ़ में चिकित्सा पार्क का भी शिलान्यास करेंगे। इसका निर्माण 350 करोड़ रुपए की लागत से किया जाएगा। प्रधानमंत्री बंदला में सरकारी हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज का भी उद्घाटन करेंगे। इस कॉलेज से पनबिजली परियोजनाओं के लिए प्रशिक्षित कामगार उपलब्ध कराने में मदद मिलेगी। इसके अलावा पीएम अंतर्राष्ट्रीय कुल्लू दशहरा महोत्सव में भी हिस्सा लेंगे। यह पहली बार होगा जब देश के प्रधानमंत्री कुल्लू दशहरा समारोह में भाग लेंगे। आज पूरे भारत में विजयदशमी पर्व धूमधाम से मनाया जा रहा है। इस अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ व अनेक लोगों ने अपने संदेश में सभी देशवासियों को विजयदशमी की बधाई दिया। दशहरा के पर्व पर आज राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का पारंपरिक शस्त्र पूजन कार्यक्रम महाराष्ट्र के नागपुर में हुई।
संघ प्रमुख सरसंघचालक मोहन भागवत ने रेशमबाग में इस वार्षिक जयादशमी कार्यक्रम को संबोधित किया। पर्वतारोही संतोष यादव कार्यक्रम की मुख्य अतिथि रहीं। यह पहला मौका है जब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने अपने शस्त्र पूजन कार्यक्रम में महिला अतिथि को आमंत्रित किया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज दशहरे के मौके पर चमोली में चीन सीमा पर स्थित अग्रिम चौकी पर सेना व आईटीबीपी के जवानों के साथ शस्त्र पूजा की।
भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन मैचों की सीरीज का पहला वनडे कल लखनऊ के इकाना स्टेडियम में खेला जाना है, लेकिन मौसम को लेकर खबर अच्छी नहीं है। लखनऊ में भारी बारिश की संभावना है।